भारत और श्रीलंका के बीच आज से शॉर्ट फॉर्मेट का आगाज हो गया है। 3 वनडे मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला कोलंबो के आर प्रेमादासा स्टेडियम में खेला जा रहा है। आपको बता दें, श्रीलंका ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। उसका ये फैसला शुरू में तो सही साबित हुआ। पहले विकेट के लिए फर्नांडो और भानुका ने 49 रन की पार्टनरशिप की, लेकिन 49 रन के स्कोर पर यजुवेंद्र चहल ने फर्नांडो को आउट कर दिया। उसके बाद गेंदबाजी की कमान संभाली भारतीय स्पिनर कुलदीप यादव ने और कुलदीप यादव जैसे ही मैदान में गेंदबाजी करने के लिए उतरे, आते ही उन्होंने विकेटों की झड़ी लगा दी। पहले तो उन्होंने भानुका को टीम के 85 रन के स्कोर पर मात्र 27 रन पर ही आउट कर दिया। टीम के स्कोर में मात्र 4 रन की ही बढ़ोतरी हुई थी कि 89 रन के स्कोर पर कुलदीप यादव ने श्रीलंका टीम का एक विकेट और गिरा दिया और 89 रन के स्कोर पर ही श्रीलंकाई टीम के 3 विकेट गिर गए और श्रीलंका की टीम पूरी तरह से बिखर गई। आपको बता दें, भारतीय टीम की कमान शिखर धवन के हाथों में सौंपी गई है और जिस तरह से भारतीय गेंदबाजों ने कमाल दिखाया, खासकर तो कुलदीप यादव ने, उनकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम। अब देखना होगा श्रीलंका के बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजों के सामने कहां तक टिकते हैं और भारतीय टीम के सामने कितना लक्ष्य रखते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल Headlines Sports को अभी सब्सक्राइब करें।